कि साथ हिं नियाय का नाता धर्म के पालं से हैं और अच्छे बूरे कर्म नियाय का आधार होते हैं सबसे आहम और खास बात आपकोुटा दें कि आप बहुलकर भी शनीदीव की आंखों में आँख डालकर पूजा कतई ना करें वरना ऐसा करने से शनी महराज का गुस्सा काफी जादा सर चढ़कर बोलने लगता है कही न कहीं से हमें परिशानी का सामना भी जरूर होता है लेकिन ऐसा ही नहीं है कि शनी महराज हमेशा हर किसी से नाराज ही रहे मलकी ये मनचाहा फल भी जरूर देते हैं आने वाले समय को सुधारने के लिए आप शनीदेव की पूझा पार्ट करेंगे तो आपको लाव जरूर हो गया अब जोतिश के कुछ ग्याता बता रही है कि ऐसा महासंयोग बन रहा है जिसमें तीन राशी के जातकों का जीवन हमेशा हमेशा के लिए धन्न होने वाला है क्योंकि शनीदेव का गुस्सा अब बिल्कुर शान्त हो चुका है और शनी महराज इस राशियों को अपना मनचाहा पर जरूर देंगे तो आई यह जानते हैं और बताते हैं यह आखर कौन सी हैं वो तेन राशिया जो अब शनीमहराज का बहुत ज़्यादा लाब उड़ाने वाली है यहन। शनीदेव की गुस्से में उनको अब बहुत ज़्यादा कि शन्देव का गुष्टा बुई तरह से शांत हो चुका है वो राशिया है मेश वरश और वरश्यक राशी नेक्स्ट नाइन इस्परेच्वल से आकाश की रिपॉर्ट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो